Welcome to RS क्लास. मैं Kaushal Singh एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूं RS क्लास में। तो आज है 25 जून 2022 और 25 जून 2022 के जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन हैं वो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और जितने भी भाई बहन वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो स्किप मत कीजिएगा और लगातार देखिएगा, 5-10 मिनट की वीडियो है बस। तो आइए चलो देखते हैं आज के कौन से कौन से क्वेश्चन हैं। चलें तो देखिए, ये आता है आपका पहला प्रश्न आज का। पहली भारत नेपाल भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को रवाना किया गया। तो ये है देखिए, पर्यटक जो ट्रेन है उसको रवाना किया गया भारत गौरव। इसका नाम क्या है, पहले तो इस पर ये नज़र डालिए। इसका नाम है भारत गौरव पर्यटक ट्रेन, ठीक है। इसको रवाना किया गया आपका 21 जून को। कब किया गया? ऑप्शन ए आता है इसका आप में 21 जून को 2022, यानी 21 जून 2022 को भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को रवाना किया गया। भारत नेपाल भारत गौरव पर्यटन ट्रेन को दिल्ली के सफदरगंज रेलवे स्टेशन से, कहाँ से? दिल्ली के सफदरगंज रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाई। मुख्य बिंदु इस ट्रेन में, <clears throat> इसका मुख्य बिंदु क्या है? इस ट्रेन में 500 भारतीय पर्यटक सवार हैं। क्या है? 500 भारतीय पर्यटक सवार हैं। यह 23 जून को नेपाल के जनकपुर धाम स्टेशन पर पहुंचेगी। कब पहुंचेगी? 23 जून को नेपाल के जनकपुर धाम स्टेशन, कौन से? नेपाल के जनकपुर धाम स्टेशन पहुंचेगी 23 जून को। यह पर्यटक ट्रेन पहली बार भारत और नेपाल को जोड़ेगी। एक बात और है, यह ट्रेन पहली बार भारत और नेपाल को जोड़ेगी। क्या नाम है इस ट्रेन का? भारत गौरव पर्यटक ट्रेन। चलिए अगले प्रश्न की तरफ नज़र डालते हैं। देखिए ये है आपका अगला प्रश्न आज का। ये आ जाता है, <clears throat> हाल ही में संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में जो संयुक्त राष्ट्र स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है वो किया गया आपका रुचिरा कंबोज को। ऑप्शन ए आता है इसमें आपका, रुचिरा कंबोज को नियुक्त किया गया है। रुचिरा कंबोज को संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगली स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। वह वर्तमान में भूटान में भारतीय राजदूत हैं। वर्तमान में क्या है ये? भूटान में भारतीय राजदूत हैं रुचिरा कंबोज, भारतीय राजदूत हैं भूटान में ये।
रुचिरा कंबोज टी एस त्रिमूर्ति का स्थान लेंगी। यहाँ पे जो स्थान लेंगी वो किसके स्थान पर, किसके स्थान पर आएंगी? टी एस त्रिमूर्ति। किसके स्थान पर? टी एस त्रिमूर्ति के स्थान पर आएंगी ये। कैरियर पृष्ठभूमि वह उन्नीस सौ सत्तानवे में सिविल सेवा बैच की अखिल भारतीय महिला टॉपर रही हैं। कब रही हैं? उन्नीस सौ सतासी में। उन्नीस सौ सतासी में अखिल भारतीय महिला टॉपर रही हैं सिविल बैच की। अगले प्रश्न की तरफ नज़र डालते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका, देखिए वीडियो स्किप मत कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, ठीक है। देखिए अगला आ जाता है आपका, बेंगलोर में सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन किया गया। तो सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन किया गया आपका 20 जून 2022 को। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, 20 जून 2022 को सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन किया गया बेंगलोर में। कहाँ किया गया? बेंगलोर में किया गया। 20 जून 2022 को हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन किया। इसका मुख्य बिंदु क्या है? नरेंद्र मोदी जी ने उद्घाटन किया है इसका। इसका मुख्य बिंदु है भारतीय विज्ञान संस्थान आईआईएससी में 280 करोड़, कितना? 280 करोड़ की लागत से सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च की स्थापना की गई है। कितने से? 280 करोड़ से इसकी, यानी इसमें लागत जो आई है 280 करोड़ की लागत आई है। इस कार्यक्रम के दौरान दौरान प्रधानमंत्री ने बागची पार्थसारथी मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल की स्थापना भी की है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, एक मिनट, अगला प्रश्न आता है, कैंसिल नहीं होता है। अगला प्रश्न आता है आपका ये, ये आ जाता है आपका अगला प्रश्न आज का, तटरक्षक बल में उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर मार्क को शामिल किया गया। तो ये तटरक्षक बल में उन्नत हेलीकॉप्टर को मार्क में शामिल किया है। इसका नाम क्या है हेलीकॉप्टर का? उन्नत। क्या नाम है इसका? उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर को मार्क में शामिल किया गया। तो ये शामिल किया गया आपका 20 जून 2022 को। ऑप्शन ए आता है इसमें आपका 20 जून 2022 को भारतीय तटरक्षक बल को स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर को शामिल किया गया है। मुख्य बिंदु क्या है इसका? मुख्य बिंदु है उन्नत हल्का हेलीकॉप्टर नवनिर्मित 840, 840 स्क्वाड्रन का पहला विमान है। इसे कोस्ट गार्ड रीजन ईस्ट में तैनात किया जाएगा। कहाँ तैनात किया जाएगा? Coast guard, coast guard region east में तैनात किया जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला प्रश्न आता है आपका ये, ये आ जाता है आपका अगला प्रश्न, हाल ही में one nation one ration card योजना अपनाने वाला छत्तीसवां राज्य बना है। तो one nation one ration card अपनाने वाला छत्तीसवां राज्य बना है, वो है आपका असम। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, असम है आपका छत्तीसवां राज्य। One nation one ration card अपनाने वाला राज्य है असम। असम में one nation one ration card को अपनाने के साथ यह योजना पूरे भारत में चालू हो गई है। इसको अपनाने के साथ यह योजना पूरे भारत में चालू हो गई है। यह योजना पूरे भारत में चालू हो गई है। मुख्य बिंदु है इसका Assam one nation one ration card खाद्य सुरक्षा अपनाने वाला छत्तीसवां राज्य बन गया है। असम को जोड़ने के साथ सभी छत्तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अब राशन कार्ड उपलब्ध होगा। क्या है इसका नाम? One nation one ration card. अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, पासपोर्ट सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए पासपोर्ट सेवा दिवस जो है 24 जून को मनाया जाता है। 24 जून को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। हर साल पासपोर्ट सेवा दिवस 24 जून को मनाया जाता है। यह दिन 24 जून उन्नीस सौ सड़सठ, इसकी शुरुआत हुई थी 24 जून उन्नीस सौ सड़सठ। 24 जून उन्नीस सौ सड़सठ को पासपोर्ट अधिनियम के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। मुख्य बिंदु पासपोर्ट सेवा दिवस पर भारत सरकार ने स्पष्ट किया है कि चिप युक्त ई पासपोर्ट उत्पादन की प्रक्रिया चल रही है। यानी इसमें क्या होगा, चिप लगाई जाएगी। चिप जैसे कि आपने देखा होगा डीएल में होती है और आपका डीएल में होती है और एटीएम में होती है जो चिप होती है। अब इस तरह पासपोर्ट में भी चिप लगाई जाएगी। यानी जो बुक बनती थी पहले, वो बुक अब ख़त्म करके अब जैसे कि एटीएम होता है हमारा, उसी प्रकार ये पासपोर्ट बनाया जाएगा और जो उसकी सारी जानकारी है वो इस चिप में एकत्रित की जाएगी, यानी डिजिटल। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका ये, ये आ जाता है आपका चौदहवां शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया जाएगा? तो देखिए चौदहवां शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा आपका 23 जून 2022 को। 23 जून 2022 को चौदहवां शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 23 जून 2022 को वर्चुअल मोड में आयोजित किया जाएगा। कैसे किया जाएगा? वर्चुअल मोड में आयोजित किया जाएगा। मुख्य बिंदु है शी जिनपिंग रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, दक्षिण अफ्रीकी के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा और ब्राजील के राष्ट्रपति जायरा बोल्सोनारो एक साथ आएंगे। कौन कौन आएंगे एक साथ, देखिए फिर दोबारा गौर कीजिएगा।
शी जिनपिंग, रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो कि भारत के हैं, दक्षिणी अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोस फोसा और ब्राज़ील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो एक साथ आएँगे। ये इसका मुख्य बिंदु है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, ये आ जाता है, पहले घरेलू निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट को लॉन्च किया गया। पहले घरेलू निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट को लॉन्च किया गया है, ये किया गया है दक्षिण कोरिया द्वारा। ऑप्शन ए आता है आपका इसमें, दक्षिण कोरिया द्वारा पहले घरेलू निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट को लॉन्च किया गया है। ये किया गया है 21 जून को। कब किया गया है ये? 21 जून को दक्षिण कोरिया ने दूसरे प्रयास में अपना पहला घरेलू निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है। इस अंतरिक्ष रॉकेट की पिछले लिफ्ट ऑफ के महीने, महीनों बाद लॉन्च किया गया था, जो कक्षा में एक पॉलोड रखने में असफल रहा था। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है आपका ये, अगला प्रश्न है आपका, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा भाई। हाल ही में सरकार ने सिंगल यूज़ प्लास्टिक के इस्तेमाल पर रोक लगाई। तो सिंगल यूज़, अ, प्लास्टिक के इस्तेमाल पर जो रोक लगाई है वो लगाई है आपके 1 जुलाई को। कब लगाई है? अभी 1 जुलाई को रोक लगाई जाएगी, जो आने वाला है। स-, केंद्र सरकार ने 1 जुलाई दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। मुख्य बिंदु पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में गजट अधिसूचना जारी की गई। प्रतिबंध के घोषणा की गई कि इसने अब उन वस्तुओं की एक सूची को परिभाषित किया है जिन्हें जुलाई 2022 में प्रतिबंधित किया जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आता है और आज का लास्ट प्रश्न है आज का जी, तो यह है गुस्ताव पेट्रो कोलंबिया के कौन से बमपाती, बमपंथी राष्ट्रपति बने? गुस्ताव पेट्रो कोलंबिया के कौन से बमपंथी राष्ट्रपति बने हैं? तो ये आ जाता है इसमें आपका आंसर पहला, ऑप्शन ए, पहला आंसर आता है इसमें आपका option A, Gustavo Petro Colombia के पहले बमपंथी राष्ट्रपति बन गए हैं। इन्होंने 19 जून, 19 जून 2022 को हुए राष्ट्रपति चुनाव के दौरान, अ, सॉरी दूसरे दौर में, दौर में 50%, कितना? 50.2% वोट हासिल किया। पृष्ठभूमि राष्ट्रपति, अ, इवान डुइक मार्केस की इनकी कराधाना नीति के लिए आलोचना की गई थी उस समय जब नौकरियाँ बुरी तरह प्रभावित हुई थी।
चलिए आज की वीडियो कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।